गर्मियाँ तो स्टार्ट हो गई हैं दोस्तों, लेकिन किसी किसी को अभी भी फेफड़े, छाती और गले में, आंतों में बहुत ज़्यादा बलगम जमा हुआ है और वो हमेशा ही बीमार पड़ते रहते हैं। जब अंदर बलगम जम जाता है ना दोस्तों, तो उससे हमें बार बार इन्फेक्शन होता है और हम बार बार बीमार पड़ते हैं। किसी किसी को क्या होता है, सर्दी जुकाम ठीक हो जाते हैं, उसके बाद में भी फेफड़ों में बलगम या कफ भरा रहता है और हमेशा ही जैसे आप खांसते हैं या बोलते हैं तो वो आपको महसूस होता है दोस्तों। तो अगर आपको भी ऐसा हो रहा है ना, जैसे अभी सर्दियां तो जा चुकी हैं, सर्दियों के मौसम में हम बहुत सारी गर्म चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं आपको ऐसा नुस्खा बता रही हूँ, अगर गर्मियों के मौसम में अभी भी आपको ऐसी समस्या हो रही है तो आप अपने कफ से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। बेहद ही आसान सा आपको नुस्खा बताऊंगी जिससे आपको किसी भी तरह का नुकसान नहीं होने वाला है, ना आपको ये गर्म करने वाला है। तो ऐसे नुस्खे के लिए यहाँ पे आप वीडियो को पूरा देखना, इसमें बीच-बीच में मैं कुछ बातें बताती रहूँगी आपको जो कि इस नुस्खे को और ज़्यादा फ़ायदेमंद बनाएंगी। तो सबसे पहले इसकी सामग्री देख लेते हैं। सामग्री में हमने लिया है केला दोस्तों। अब आप सोच रहे होंगे कि केला तो खाने से कफ और ज़्यादा बढ़ सकता है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जिनको पुरानी से पुरानी कफ की समस्या है ना और हमेशा ही आपको महसूस होती है, जैसे मैंने बताया बोलते समय या खांसते समय, तो आप एक बार इस नुस्खे को आजमा सकते हो। बेहद ही फ़ायदेमंद है। पूरे जमे हुए कफ को, चाहे कफ सूख ही क्यों ना गया हो अंदर, उसको भी ये पूरा सॉफ्ट करके बाहर निकाल देगा दोस्तों। आपको सिर्फ ये सप्ताह भर आजमाना है अगर किसी को ये समस्या है तो। और इस नुस्खे की खास बात ये है कि आप इसे गर्मियों में आसानी से ले सकते हो, किसी भी तरह से ये आपको नुकसान नहीं करेगा, ना ही इससे कोई गर्मी होती है और ना ही हमें इसको ज़्यादा चीज़ों के साथ में बनाना है। बिल्कुल दो चीज़ों के साथ में ये नुस्खा जो है बनाकर तैयार करेंगे हम। तो यहाँ पे सामग्री में आपने देखा हमने लिए हैं केले दोस्तों। तो आपको जो है ना कम से कम दो केले का इस्तेमाल करना है और उनको छील कर आप इस तरह से काट कर देख लेना अच्छे से, क्योंकि काटना तो हमें है ही इसे, लेकिन चेक कर लेंगे केला ख़राब ना हो। अगर केला अच्छा है, साफ़ सुथरा है, तो आपको ये इस तरीके से मैश कर लेना है। और एक बार में आपको कम से कम दो केले लेने ही हैं, ऐसा नहीं कि आप इसमें एक केला लें, नहीं, दो केले यहाँ पे लगेंगे, क्योंकि कफ की जो समस्या है आपकी बहुत पुरानी हो सकती है, बहुत ज़्यादा हो सकती है, तो उसको जल्दी से जल्दी बाहर करने के लिए इतने आपको ज़रूर लेने हैं केले। केले को अच्छे से मैश करेंगे। आप चाहें तो इसे जो अपना ग्राइंडर जार आता है उसका जूसर का जो डब्बा आता है उसके अंदर भी इसे बारीक कर सकते हो, जैसे मैं बताऊंगी। लेकिन मैं यहाँ पे केले को देख रही हूँ कि ख़राब तो नहीं है, इसलिए मैंने इसी में इसको बनाकर और आपको भी दिखाना था तो तैयार कर लिया है, जिससे आपको भी अच्छे से समझ में आ जाए। यहाँ पे मेरे को तो चार पाँच मिनट लग जाएंगे, लेकिन आपको बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा इसे बनाने के लिए।
मुझे तो एक एक चीज़ यहाँ पे रिकॉर्ड करनी होती है, इसलिए मैं इसे डिटेल में दिखा रही हूँ। आप इसे जैसे आपने साइड में पानी गर्म रख दिया, दूसरी साइड आप केले को तैयार कर सकते हैं, तो इस तरीके से जल्दी बना सकते हो। हमने यहाँ पे एक से डेढ़ गिलास पानी जो है उबाल कर ले लिया है। पानी को अच्छे से बॉईल करना है, जब इसके अंदर अच्छे से बॉईल आ जाए तभी तक। उसके बाद में इसको ऐसे ही साइड में रख कर छोड़ देना और आप जो है नुस्खे को तैयार करना शुरू कर देना। तो यहाँ पे हमारा पानी गर्म हो गया है, जब तक हमने केले को भी तैयार कर लिया। अब जो हमने दो केले अच्छे से मैश करके लिए हैं ना, अब ये जो पानी है हम इसके अंदर डाल लेंगे। जैसे मैंने बताया, मैंने इसमें बनाया है, आप इसी तरीके से सेम तरीके से आप जो है मिक्सर के अंदर भी इसे बना सकते हो। अब इसमें पानी डालने के बाद में, जैसे हमने इसमें अभी गुनगुना पानी डाला है, तो इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है, जिससे कि ये थोड़ा सा बारीक और हो जाए, क्योंकि अभी आपको इसके अंदर इसके केले के पीस दिखाई दे रहे होंगे। तो ये अच्छे से जितना हो सके उतना बारीक कर लें और फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसके बाद में बारी आती है दोस्तों इसमें एक चीज़ और मिक्स करने की, लेकिन उसको डालने से पहले यहाँ पे आपको इस बात पे ध्यान देना है। जैसे हमने केले के अंदर पानी डाला तो पानी को हमने जो है ना 10-15 मिनट पहले ही बॉईल कर लिया था। जब इसके अंदर मिक्स किया तो हल्का सा गर्म था, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं था, और केले में डाला है तो अभी ये समझिए कि नॉर्मल टेम्परेचर का ही ये जो है पूरा सामान हो गया है। तो इसके बाद में ही हमें जो है अगली सामग्री इसके अंदर ऐड करनी है। सामग्री क्या है वो आपको यहाँ पे मैं दिखा देती हूँ। तो दूसरी चीज़ हमारे पास है दोस्तों यहाँ पे शहद, यानी कि हनी, हनी का इस्तेमाल करना है। जो शहद होता है ना, ये भी आपके जमे हुए कफ को, चाहे सालों पुराना क्यों ना हो, आपने देखा होगा किसी किसी के खांसते समय बहुत ही अजीब सी आवाज़ आती है, तो उसको भी ये फ़ायदा देगा, उसको भी बाहर कर देगा पूरा, अगर आपने ये सप्ताह भर ले लिया तो। तो इसके अंदर एक से दो चम्मच आपको शहद मिक्स कर लेना है और अच्छे से इसमें मिला देना है। जब ये पूरा अच्छे से मिल जाएगा ना, उसके बाद में आपको रखना है ये 10-15 मिनट के लिए ढककर रखना। ये आपको ज़रूर है, ऐसा नहीं है कि आप तुरंत बनाएंगे और तुरंत ले लेंगे, नहीं, कम से कम 15 मिनट आपको ये रखना होगा। उसके बाद में आप देखेंगे इसका हल्का सा कलर चेंज हो जाता है। मैंने यहाँ पे आपको सिर्फ थोड़ी सी देर रख कर दिखाया है, ये आपको ये 15 मिनट रखना है टाइम देखकर। तो आप जब देखेंगे तो हल्का सा कलर जो है इसका रेड रेड सा हो जाएगा जब आप इसे 15-20 मिनट तक रख देंगे तो। उसके बाद में आपको क्या करना है, इसके अंदर कुछ भी नहीं करना है, आपको सिर्फ आप ग्लास वगैरह ले लें, जार वगैरह ले लें, उसके अंदर इसको भरें। और ये जो नुस्खा है ना, इसका जो टाइमिंग रहेगा वो सुबह लेना है आपको, जब आप चाय वगैरह लेते हैं ना उस समय पे आपको ये इस तरीके से बनाकर ले लेना है।
और जो इसमें पानी ऐड करते हैं ना आप, ये कम से कम 200 से 250 एम एल ज़रूर होना चाहिए। अगर आप जैसे 10-15 मिनट इसको रखेंगे, उसके बाद में आपको लगे बहुत ज़्यादा ठंडा हो गया है तो कोई बात नहीं है, आप इसमें हल्का सा थोड़ा सा पानी ऐड कर लें जिससे कि ये हल्का सा गुनगुना हो जाए। एकदम ठंडा नहीं होना चाहिए क्योंकि आपको अपनी बॉडी का जो कफ जमा हुआ है वो बाहर करना है, तो एकदम ठंडा ना ले, नॉर्मल टेम्परेचर से हल्का सा गुनगुना जो होता है ना, बस इतना सा आपको ये गर्म रखना है, बहुत ज़्यादा गर्म भी आपको नहीं लेना है। आप देखेंगे दूसरे दिन से ही जो है ना आपका पेट अच्छे से साफ होएगा और पे जैसे आपका पेट साफ होने के साथ साथ पूरा कफ भी बाहर हो जाएगा। कई बार क्या होता है आपको बलगम के जैसे कफ जो है फेंकना पड़ता है और कई बार क्या है जो है टॉयलेट के रास्ते से कफ जो है आसानी से निकल जाएगा दोस्तों। तो इसको आप लगातार आजमाना, जब भी इसे आप आजमाने लग जाएंगे ना तो सप्ताह भर तक आजमाना, आपका पूरा कफ जो है साफ़ हो जाएगा। और अगर इस तरह के नुस्खे लेने से भी आपका कफ साफ़ नहीं हो रहा है ना तो आपको डॉक्टर की सलाह ज़रूर लेनी चाहिए, क्योंकि पुराना जमा हुआ कफ है वो आपको बार-बार बीमार करता है दोस्तों। इसलिए हमेशा फिट और हेल्दी रहने के लिए आपको डॉक्टर को दिखा लेना चाहिए। और वैसे ये जो नुस्खा है ना 100% फ़ायदा करता है, जिनको कफ जमा है तो आप बिंदास अपना सकते हो। एक बात आपको और ध्यान रखनी है, जब भी आप ये नुस्खा आजमाएंगे ना तो जैसे मैंने बताया है आपको ये ताज़ा बनाकर ही लेना है। ऐसा नहीं है कि आप इसे आज बनाकर रख लें 3-4 दिन के लिए और 3-4 दिन तक आप इसे लेते रहें, तो ऐसा नहीं करना है। जिस दिन भी आप लेंगे, जैसे आप लेना शुरू कर देंगे तो आप इसे रोज़ाना बनाकर ताज़ा लेना, तभी आपको ये फ़ायदा देगा। इस तरह से बनाकर ना रखना, केला जो है ख़राब हो जाएगा दोस्तों बनाकर रखने के बाद में, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। और जब तक आप इस नुस्खे को आजमाएंगे ना कफ निकालने के लिए, तब तक आपको ठंडी चीज़ें नहीं खानी है, ये चीज़ आप ध्यान रखना, ठंडी चीज़ें बिल्कुल नहीं खानी है। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना जिससे कि इस नुस्खे से सभी को बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिले। 100% फ़ायदा देने वाला नुस्खा है दोस्तों। वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। धन्यवाद।